कि मैं एक मुख्यमंत्री के हलके से हूँ, एक छोटे से गांव से हूँ। नहीं है तो है।
चमकौर साहब से?
हाँ जी हाँ जी, हमारे अस्पताल तो है पर लेकिन उसमें सुविधा कोई नहीं है।
अच्छा,
तो अगर कोई बीमार हो जाए, बुजुर्ग बीमार हो जाए या कोई महिला प्रेग्नेंट हो, उसको लेकर जाना हो और शहर में जाना पड़ता है, गांव में कोई है नहीं, उसका सुविधा केंद्र नहीं है, अच्छे से नहीं है। तो आप आम आदमी पार्टी उसके लिए क्या सुविधा लेकर आ सकती है?
चमकौर साहब से चन्नी साहब दो हज़ार सात से एम एल ए हैं।
Thank you.
दो हज़ार सात।
दो हज़ार सात से पंद्रह साल हो गए। पंद्रह साल में जो शख्स एक हल्का ठीक नहीं कर सका पंद्रह साल में, वो पंजाब कैसे ठीक करेगा?
प्रेस वार्ता।
एक एक गांव के, मैं मैं तो नहीं बोला, ये तो खुद ही बोल रही है कि उस गांव, उस पिंड के अंदर एक दवाखाना नहीं है, एक अस्पताल नहीं है, एक डिस्पेंसरी नहीं है। तो बहन जी, आप दिल्ली गए हो कभी?
हाँ सर, दिल्ली तो गए हैं पर अस्पताल नहीं देखे मैंने कभी। पर यूट्यूब पर मैंने देखा है, सभी कुछ देखा है।
वो वाले अभी मोहल्ला मोहल्ला क्लिनिक खोले हमने वहाँ पे।
हाँ जी सर।
मोहल्ला क्लिनिक में क्या होता है कि दो तीन कमरे का एक छोटा सा अस्पताल होता है, उसमें डॉक्टर बैठते हैं, सारी दवाइयाँ मुफ्त होती हैं, डॉक्टर मुफ्त होता है।
जी।
तो जितनी भी छोटी छोटी बीमारियाँ हैं, सर्दी जुकाम बुखार ये वो है, जितनी भी बीमारियाँ हैं, उनका सारा इलाज मोहल्ला क्लिनिक में होता है।
हाँ जी।
तो एक तो हम पंजाब में पिंड क्लिनिक खोलेंगे, वैसे जैसे वहाँ मोहल्ला क्लिनिक है, यहाँ पे हर पिंड में एक एक क्लिनिक खोलेंगे और हर वार्ड में एक एक क्लिनिक शहर में। तो सोलह हजार मोहल्ला क्लिनिक और पिंड क्लिनिक खोलेंगे।
Yes sir.
दूसरा, उसके ऊपर फिर एक पॉलीक्लिनिक होता है दिल्ली में, अभी हमने बनाए हैं, उसमें आठ किस्म के डॉक्टर बैठते हैं। गायनी का अलग होता है, बच्चों का अलग होता है, अलग अलग किस्म के आठ किस्म के डॉक्टर होते हैं। वो खोलेंगे हम लोग ब्लॉक लेवल पे, और उसके बाद बड़े बड़े अस्पताल होंगे, उनको ठीक करेंगे। एक गारंटी दे रहे हैं हम लोग, अभी तक तो मैं कहता था केजरीवाल की गारंटी, अब केजरीवाल और bhagwant mann की गारंटी दे रहे हैं।
Ji sir. हाँ जी।
तो दिल्ली में हमने दो करोड़ दिल्ली वालों को गारंटी दी है कि अगर आपके घर में कोई बीमार हुआ, उसका सारा इलाज, अच्छा इलाज मुफ्त देगी सरकार।
जी। हाँ जी हाँ जी सर, thank you sir.
वो तीन करोड़ पंजाबियों को भी आज हम गारंटी दे रहे हैं। सरकार बनेगी, समय लगेगा, ऐसा नहीं कि आज बनेगी और कल हो जाएगा, दो साल तीन साल, लेकिन अगले चुनाव के पहले पहले आपको पंजाब के अंदर इतनी शानदार अस्पताल, मोहल्ला क्लिनिक और इसकी व्यवस्था मिलेगी। और अगर हम ना करें तो अगली बार वोट मत देना हमको।